राखी सावंत ने हाल ही में इंस्टेग्राम लाइफ पर अपने परस्टनल लाइफ में आ रही प्रॉब्लम्स के बारे में खुलकर बात की कोच इंसान को पता हुता है दोस्तों हमेरा ताम अच्छी संदिजी है किसे पता है कि हम एक गड़े में कुछ जाहिए या अमरे जंदिजी बुक ड्रमाटिक फ्लेर के लिए जानी जाने वाली अक्ट्रिस और रियालिटी टीवी स्टार ने अपने एफ एनेस के साथ एमोशनल अपडेट शेयर किया मैं आप सभी के साथ इमानदार रहना चाहती हूँ मैंने अपनी जिंदगी नर्क बना ली है मेरी सेहत खराब हो रही है और मजबूत बने रहना बहुत मुश्किल है मैं फिर से एंटरटेन करना चाहती हूँ लेकिन अभी मुझे ठीक होने पर ध्यान देना है एमोशनल लाइव सेशन में राखी ने बताया कि हाल की घटनाओं ने उनकी सेहत पर कितना असर डाला है उन्होंने अपने फैंस का एंटरटेन्मेंट जारी रखने की इच्छा की लेकिन अक्सेप्ट किया कि प्रेजेंट में उनकी प्रायॉरिटी उनका स्वास्थ्य है अपने एंटरटेनिंग अंदाज और ओन दे फेस आटिट्यूट के लिए जानी जाने वाली राखी के इस खुलासे ने उनके फैंस और एंटरटेन्मेंट इंडस्ट्री से भारी समर्थन प्राप्त किया है भी नहीं किया मैंने बला भाई मैं जबान खोल दूंगी मैं बड़ बोली हूं अफ्रंट हूं सामने बोल दूंगी मुझे काम दो पैसा मत दो चलेगा काम दो क्योंकि काम मिलेगा गाना मिलेगा तो मुझे हर्जे के शो मिलेगे शो मिलेगा तो मेरी रोजी रोटी आईग मैंने इसलिए यह सब कुछ किया क्योंकि मेरे माबाप गरीब थे उन दोनों कि मेरे डैडी पुलीस में थे हवालदार बाद में वो बड़े पुलीस वाले बने जब मैं पैदा हुई तो वो हवालदार थे उसके बाद उनको थ्री स्टार दिया गया मेरी माँ हस्पिटल में आया थी जो ढडी होती है अ़ अवर मरताने के बाद बाध बनताए है। जय में जाड़ुचिंदी करते हैं बहुत गरी परिवार से मैं आयो ही लड़ी। वी अबहूरी वार से मैं दोस्ते और उस तो में पुरी दुनिया है। और जो ऑफे बार ग्वेरा हो जाल जो सब्सक्राम का एंस विल्मी तिल टूले में टूले टे केर बाइ टिल्गी का बूले बाक्रान कवा